Hello friend, मेरा नाम है ravi kumar और आप देख रहे हैं the Ravi technical YouTube channel. दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पर और इस video में। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं मेरे हाथ में dd free dish का पावर सप्लाई कार्ड है MP2 receiver का। और इसमें क्या दिक्कत आती है दोस्तों, दिक्कत क्या है, हमेशा दिक्कत आती है, ज़्यादातर सेटअप बॉक्स में देखा जाता है 3.3 वोल्ट का दिक्कत आता है। तो इसको हम रिपेयर करेंगे। मैं आपको पहले चला के दिखाता हूँ कि क्या समस्या आ रही है इसमें। तो इसको मैंने इसमें कनेक्ट कर दिया है और इसको मैं पहले पावर सप्लाई में पावर देता हूँ। मैंने पावर दे दिया है। अब मैं इसका वोल्टेज चेक करूँगा। तो ये मल्टीमीटर है। अब मैं इसका वोल्टेज चेक करके आपको दिखाता हूँ। इसको मैं ग्राउंड पे रखता हूँ और इसको यहाँ रखता हूँ, तो आप देखेंगे 2.87 वोल्ट आ रहा है, ठीक है, 3.3 वोल्ट नहीं आ रहा है। और यहाँ पे हम चेक करते हैं तो यहाँ पे 3 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ जानते हैं आप कि जो यहाँ से यहाँ तक जो वायर जा रहा है उसमें रेजिस्टेंस के कारण कुछ वोल्ट घट जाता है, लेकिन इतना घट रहा है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बहुत ही कम वोल्टेज। अगर यहाँ भी आना चाहिए तो कम से कम 4 वोल्ट के ऊपर आना चाहिए, मतलब 3.5 वोल्ट के आसपास होना चाहिए, लेकिन यहाँ 3 वोल्ट आ रहा है, ठीक है, तो कम है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हम चेंज करते हैं। तो चलिए हम इसको पहले चेंज करके देख लेते हैं। तो पहले मैं पावर हटा देता हूँ इसका और मैं इसको चेंज करके दिखा देता हूँ। पहले इसको मैं निकाल लेता हूँ। इसको मैंने निकाल दिया है और इसको मैं चेक करके दिखाता हूँ आपको। आप देखेंगे, इसको मैं कंटिन्यूटी पे करता हूँ और इसको मैं चेक करता हूँ तो 400, आप एक सेकेंड, आप देखते हैं 506 दिखा रहा है, ठीक है, इसका नंबर। और ये जो डायोड है ये आप देखेंगे 5399 है, ठीक है। तो ये तो सही बता रहा है। एक नया पावर सप्लाई कार्ड है मेरे पास, इसका मैं निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो इसको भी मैं निकाल लेता हूँ और इसको मैं चेक करता हूँ। ये देखिए, तो इसका ही 516-17 दिखा रहा है जैसे उसका दिखा रहा था। तो मैं इसको लगा के देखता हूँ। ये देखिए, और इसको मैं सोल्डिंग कर देता हूँ। दोस्तों video को पूरा देखिए, आगे जो मैं बताने वाला हूँ आगे आपके बहुत काम आएंगे। और हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर क्लिक कर दीजिए। देखिए दोस्तों, मैंने इसको इसमें लगा दिया है। अब मैं इसमें पावर दूंगा। अब मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा। ये आप देखें तो आप देख रहे हैं 3.1 आ रहा है। पहले यहाँ पे आ रहा था 3.1, अब यहाँ 3.2 आ रहा है, ठीक है, इसको चेंज करने के बाद। और यहाँ पे जो तार है यहाँ से थोड़ा रेजिस्टेंस के कारण ये 3 पॉइंट निकाल रहा है, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही काम कर रहा है, ठीक है। तो कई बार होता है दोस्तों, ये जो आपको मैंने दिखाया 5399, आप ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ सही से। 5399 जो डायोड है, ये अगर आपको नहीं मिलता है तो आप क्या करेंगे, या तो पुराने पावर सप्लाई कार्ड में से निकालेंगे, ठीक है। अगर आपके पास पुराना सप्लाई कार्ड नहीं है तो क्या करेंगे, तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ क्या करना चाहिए आपको। या तो आप क्या करेंगे, इन दोनों का आपस में शॉर्ट कर देंगे, इसको इसको शॉर्ट कर देंगे तब भी आपका चल जाएगा। लेकिन ऐसे करने से क्या होता है दोस्तों, ये जो आपका मदरबोर्ड है ज़्यादा वोल्टेज जाने के कारण ख़राब भी हो सकता है। तो इसको प्रॉपर 3.3 वोल्ट ही चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा कम हो जाए, 3.3 से लेकर 3.1 वोल्ट तक इसको मिलना चाहिए। अगर ज़्यादा हो तब भी ख़राब, कम हो तो चलेगा नहीं। तो इसके लिए मैं एक आसान सा तरीका बता रहा हूँ आपको दोस्तों। मैं इसको निकाल देता हूँ पहले, क्योंकि ये नए पावर सप्लाई कार्ड का है, उसमें लगा देना चाहिए मुझे, नहीं तो वो भी बेकार हो जाएगा।
तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ। तो उसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं मेरे हाथ में, ये 4007 का यूनिवर्सल डायोड है, ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे, तीन पीस को लेंगे और तीनों को प्लस प्लस माइनस माइनस, मतलब एनोड कैथोड एक साइड करके इस तरह से हम इसको सोल्डिंग कर देते हैं। चलिए मैं इसको सोल्डिंग कर देता हूँ इस तरह से, ठीक है। और इधर भी ऐसी सोल्डिंग कर देंगे, ये देखिए इस तरह से मैं इसको सोल्डिंग कर देता हूँ। मैंने इससे पहले ही वीडियो बनाई थी पावर सप्लाई कार्ड के ऊपर, उसमें कमेंट आई थी अगर 5399 नहीं मिले तो हमें क्या करना चाहिए, तो मैं आज इस वीडियो में बता रहा हूँ। तो आप इधर देखेंगे, इधर जो लाइन लाइन दिखाई दे रहा है, मैं दिखा देता हूँ आपको। ये जो लाइन लाइन दिखाई दे रहा है और इधर जो वाइट दिखाई दे रहा है ये इधर लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे तो इतना जगह नहीं है कि इसमें हम लगा पाएँ, तो हम क्या करेंगे, बैक साइड ऐसे करके इसको हम लगा देंगे। तो लगाना कैसे है ये देख लीजिए आप, ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके हम इसको लगा देते हैं। तो आयरन से इसको हम ऐसे लगा देते हैं, ये देखिए ये लग गया है, ठीक है दोस्तों। आप ये देखिए इस तरह से हमने इसको लगा दिया है। अब इसका पावर चेक कर लेते हैं कितना आ रहा है। वोल्टेज इसमें लगा देते हैं पावर में। अब मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा। ये देखिए यहाँ पे चेक करके आपको दिखा देता हूँ, 3.3 आ रहा है। और यहाँ पे चेक करके आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए 3.21 आ रहा है। पहले क्या था, इस डायोड को चेक करने से 3.1 आ रहा था, लेकिन अब 3.18 या 2 के आसपास आ रहा है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से ये बहुत अच्छा काम कर रहा है और ये जो है बहुत ही कम ख़राब होगा। ये क्या था, ये ख़राब हो जाता है हीट होने के कारण, लेकिन ये 3-3 मैंने लगाया है, ये 3 कभी ख़राब नहीं होगा जल्दी। तो दोस्तों अगर इस तरह का समस्या आपके साथ भी आती है तो आप इस डायोड को ना लगाएं, अगर मिलता है तो लगा दीजिए। और अगर ये 5399 अगर आपको नहीं मिलता है तो तो यूनिवर्सल जो डायबोर्ड होता है 4007, उसको 3 पीस इस तरह से ऐसे करके लगा दीजिए और ये बहुत बढ़िया चलेगा दोस्तों। मैंने कई सारे सेटअप बॉक्स में इसी तरह से लगाया और आज तक 1.5 साल हो गया है, कई सेटअप बॉक्स में मैंने लगाए हैं, आज तक कोई दिक्कत नहीं आई है, बढ़िया चल रहा है। तो दोस्तों इतनी छोटी सी जानकारी थी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, और हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों टेक्निकल वीडियो हमारे चैनल पे ढेर सारे हैं जिसे आप देख सकते हैं। पावर सप्लाई कार्ड के ऊपर भी मैंने कई सारे वीडियो बना रखी है, तो आप वो भी देख सकते हैं। तो बस दोस्तों वीडियो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, thanks for watching.